Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज बात करेंगे छोटे बच्चों को अगर कफ हो जाए या उनकी छाती में से खर खर की आवाज़ आए तो आपको क्या करना है। यहाँ पर कुछ टिप्स बताएँगे, उसको आप फॉलो कीजिए। अगर बेबी को लगातार खांसी चलती है, खर खर की सोने के वक्त आवाज़ आती है तो आप ये टिप्स को फॉलो कर सकते हैं। अगर बेबी को ज़्यादा दिक्कत है, बच्चे को ज़्यादा परेशानी है, बच्चा छः माह से बड़ा है तो आप डॉक्टर से ज़रूर पूछिए, उनकी सलाह के अनुसार ही बच्चे को दवाई दीजिए। फिर भी ये जो उपाय हैं काफ़ी सेफ़ हैं, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आप फॉलो कर सकते हैं। फर्स्ट है नींबू और शहद का उपयोग बच्चों को कफ को ढीला कर देता है। चेस्ट कंजेशन को कम करने के लिए नींबू की कुछ बूंदों को शहद में मिलाकर आप बच्चे को पिलाएँ, ये काफ़ी अच्छा है। इससे अगर खर खर की आवाज़ आती है या बेबी को कफ जमा होती है तो आसानी से निकल जाएगी। सेकंड है, अगर बेबी नींबू वाला शहद नहीं पी सकता तो आप पहले शहद एक चम्मच खिला दीजिए, ऊपर से गुनगुना पानी बच्चे को पिलाइए, इससे भी काफ़ी रिलीफ मिलेगा। ये भी एक तरीका है कि आप बच्चे को शहद इस तरीके से खिला सकते हैं। नेक्स्ट है दूध में शहद। अगर बेबी का पानी के साथ भी शहद नहीं पी पाता है तो आप गुनगुना दूध करिए, उसमें एक चम्मच शहद मिलाकर रात में सोने से पहले बच्चे को पिलाइए। इससे बच्चे को रात में सोते समय खर खर की आवाज़ आना या खांसी, फ्लू, सर्दी जुकाम है तो ये ठीक हो जाएँगे। ये काफ़ी अच्छे उपाय हैं, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप दवाई के साथ भी इसको फॉलो कर सकते हैं। अगर कुछ ट्रीटमेंट देते हैं तो आप बच्चे को उसके साथ इसको फॉलो करिए। सो फ्रेंड, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अगर आपके कुछ क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, या आप किसी और टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। Thank you.